अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर Rashid Suri और आज हम Basket Weave Style इमेज पर अप्लाई करेंगे। तो ये आप एक इमेज देख रहे हैं, तो मैं आज इस इमेज को बनाता हूँ। ये इमेज हम शटर स्टॉक से ले लेते हैं और इसके बाद हम इसके ऊपर काम करते हैं। तो चलिए देखते हैं हम आज की क्लास। सबसे पहले हम एक इमेज लेते हैं। मैंने आपको बताया कि हमने एक शटर स्टॉक से एक इमेज जो है वो डाउनलोड की है। तो इस इमेज को हम Basket Weave Style जो है वो देंगे। तो चलिए देखते हैं हम आप, अपनी आज की क्लास। तो ये एक बहुत अच्छी क्लास है और इसके अंदर जो है इस इमेज के जो इफ़ेक्ट मैं आपको बात बात बता रहा हूँ, इसको हम कई तरह से अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं एक बहुत बहुत आसान से तरीके से मैं आपको इस इमेज पर Basket Weave Style जो है वो अप्लाई करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो हमने एक ये लेयर जो है वो ली है और इसको हम ये क्रॉप कर लेते हैं अपनी इमेज को कि कितनी हमें इमेज चाहिए है। तो इमेज में जाकर हम इसको क्रॉप कर लेते हैं तो हमारे पास ये एक इमेज आ गई है। सबसे पहले तो हम आ, ये जो हमारे पास चूँकि हमने इस इमेज को ओपन किया है तो ये लॉक इमेज आई है, तो इसको हम आ, एक नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम कंट्रोल जे करके हम इसकी एक डुप्लीकेट लेयर बना लेते हैं और इसके बाद हम इस पर कुछ सिलेक्शन करना चाहते हैं तो सिलेक्शन हम फ्री हैंड भी कर सकते हैं, लेकिन हम मेजरमेंट से भी कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले तो ऐसा करते हैं कि एडिट में जाते हैं और प्रेफरेंसेस में हम आते हैं और प्रेफरेंसेस में हम लेते हैं गाइड एंड ग्रिड्स। और यहाँ पर हमें ये दिखा रहा है यहाँ पर कि गाइडलाइन जो है आपकी एक इंच में उसके सब डिविजन्स कितने होंगे, यानी कि हम इसको इंचेस में भी ले सकते हैं, पिक्सेल्स में भी ले सकते हैं, सेंटीमीटर, जो भी आप बेहतर समझते हैं वो यूनिट यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और जितना आप जो है इसके अंदर डिवाइड करना चाहते हैं एक इंच में या मिलीमीटर या सेंटीमीटर में, उसके हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने ये लिया है grid line every one inch, sub division इसके सिक्स होंगे और इसको हम ओके कर देते हैं। तो ये हमारे पास एक इंच में जो है सिक्स डिवीजन जो है वो बन जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम ग्रिड को शो करते हैं, तो व्यू में जाएंगे और यहाँ पर आते हैं हम शो, और शो में हमारे पास है ये ग्रिड। ये इसकी शॉर्ट की भी आगे सामने लिखी हुई है। तो हम ये ग्रिड शो कराते हैं तो हमारे पास ये ग्रिड आ गए कि ये हमारे पास एक इंच का एक बॉक्स है और उसके अंदर इसकी डिविजन्स बनी हुई है वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। तो चलिए हम सिलेक्शन लेते हैं। ये हमने फाइव ग्रिड जो है इसके सब फाइव डिवीजन, इसकी फाइव डिवीजन जो है हमने लिए और एक छोड़ दी। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि जब हम ये नेक्स्ट बनाएंगे तो हमारा ये पहला जो सिलेक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए बेहतर ये होगा कि हम पहले एक सिलेक्शन बनाएं और सिलेक्शन बनाने के बाद हम यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन है ऐड टू सिलेक्शन, इसको आप चेक लगा के रखिएगा। इसके बाद हम ये सिलेक्शन जो है वो अपनी बना लेते हैं। जैसे मैंने ये नेक्स्ट सिलेक्शन बनाई तो मेरे पास प्रीवियस सिलेक्शन भी रही और नेक्स्ट सिलेक्शन भी वो आ गई है। इसी तरीके से हम नेक्स्ट नेक्स्ट सिलेक्शन जो है वो अपनी बना लेते हैं। तो ये हमने एक सिलेक्शन जो है अपनी हॉरिजॉन्टल जो है वो बना ली है। अच्छा, अब इसके अंदर हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो यह है कि हम इसको इन्वर्स सिलेक्शन करने के बाद बीच के एरिया को कट कर दें, क्योंकि मुझे जो है वो बीच का एरिया नहीं चाहिए दो सिलेक्शन के दरमियान का। यानी कि आप लेयर मास्क लीजिएगा, तो यहाँ से जो है मैं लेयर मास्क सिलेक्शन ले लेता हूँ। तो मेरे पास ये इमेज जो है इस तरीके से कट होकर आ गई है। ये देखिए, मैंने इसको बंद किया तो मेरे पास जो सिर्फ सिलेक्शन थी वहाँ से इमेज नज़र आ रही है और बाकी हमारे पास ये इमेज जो है हाइड हो गई है। अच्छा, इसी तरीके से हम वर्टिकल जो है अपनी सिलेक्शन ले लेते हैं। तो हमने एक ये सिलेक्शन ली, इसके बाद नेक्स्ट सिलेक्शन लेते हैं हम, ये नेक्स्ट सिलेक्शन ली और नेक्स्ट सिलेक्शन मज़ीद, और इसी तरीके से हम मज़ीद अपनी सिलेक्शंस जो हैं वो बनाते जाते हैं। इसको मैं बंद कर देता हूँ और ये सिलेक्शन जो है मैंने ली, इसके बाद ये नेक्स्ट सिलेक्शन और ये आपके पास एक और सिलेक्शन। अच्छा, इसी तरीके से जैसे हमने ये हॉरिजॉन्टल जो है अपने पास लेयर मास्क ली थी, इसी तरीके से हम ये दूसरी लेयर पर भी एक लेयर मास्क ले रहे हैं। तो हमारे पास अब यहाँ से जो कटिंग हो गई ये इस तरह से हो गई है। तो यानी कि आपके पास एक वर्टिकल ग्रिड्स आ गई हैं और एक आपके पास हॉरिजॉन्टल ग्रिड्स आ गई हैं। ठीक है। अच्छा, अब ये हिस्सा जो हमें नज़र आ रहा है ये ट्रांसपेरेंट है, तो बेहतर यही है कि हम इसके नीचे एक लेयर रख लें। तो हम कंट्रोल प्रेस करके एक न्यू लेयर लेते हैं और इसमें ये ब्लैक कलर जो है वो फिल कर लेते हैं। अच्छा, ये हमने सिलेक्शंस ली हैं। इसके बाद हम कुछ और वर्किंग करते हैं इसके ऊपर। जैसे कि हमने सिलेक्शन लेनी है तो पहले तो सिलेक्शन लेंगे हम इस वर्टिकल लेयर पे जो हमने सिलेक्शन ली है उसकी। तो हम लेयर नंबर ज़ीरो जो है हमारे पास, हम कंट्रोल प्रेस करके इसको क्लिक करेंगे और चूँकि हमें सिलेक्शन जो है वो लेयर नंबर वन की भी चाहिए है तो हम इसमें शिफ्ट कंट्रोल और ऑल्टर ये दोनों तीनों की प्रेस करेंगे और इस मास्किंग वाले एरिया पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके से एक सिलेक्शन आ जाएगी। अच्छा, ये सिलेक्शन आप सेव भी कर सकते हैं, विदाउट सेव करके भी काम कर सकते हैं। तो मुझे मैं समझता हूँ कि हमें सेलेक्ट इसकी सिलेक्शन लेने की ऐसी सेव सिलेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, वरना आपने बहुत सारी जगहों पे देखा होगा कि आप ये सेलेक्ट में जाएंगे और फिर उसके बाद ये सेव सिलेक्शन करेंगे। तो अगर आप चाहें तो कर लें और चाहें तो आप डायरेक्ट वर्किंग इसके ऊपर कर लें। तो अब मैं एक लेयर ये अपनी सेलेक्ट कर रहा हूँ और इसमें मैं क्विक सिलेक्शन मोड ये अप्लाई करता हूँ, या फिर आप इसको क्यू प्रेस कर लेंगे तो इस तरीके से मेरे पास एक ये सिलेक्शन जो है वो आ जाती है। अच्छा, अब मैं लेता हूँ पेंट बकेट टूल और ये फर्स्ट हमारा कॉल हमारा जो बॉक्स था उसे क्लिक किया, सेकंड को क्लिक किया, तो इस तरीके से हम अपनी सिलेक्शन ले रहे हैं। एक एक बॉक्स को सिलेक्ट छोड़ते जाइएगा और आप एक सिलेक्शन इसकी फिल करते जाइएगा। तो ये मैंने कुछ सिलेक्शन जो है अपनी क्विक सिलेक्शन मोड पे किया है। इसके बाद मैं दोबारा क्यू प्रेस करूंगा या वापस क्विक सिलेक्शन मोड को क्लिक करूंगा तो मेरे पास नॉर्मल या स्टैंडर्ड मोड आ जाएगा। तो स्टैंडर्ड मोड पे आ जाते हैं। अब ये हमारे पास जो सिलेक्शन बची थी, यानी कि जो हमने मास्किंग की थी उसके अलावा हमारे पास जो सिलेक्शन आई, इसको हम डुप्लीकेट भी बना सकते हैं और हम कॉपी पेस्ट भी करते हैं। तो हम इसे करते हैं कॉपी और पेस्ट। तो देखिए हमारे पास एक ऊपर लेयर आ गई है, इसकी जो सिलेक्शन थी उसके अंदर से मेरे पास ये चीज़ें आ गई हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये इस तरीके से मेरे पास एक सिलेक्शन जो है वो आ गई है। अच्छा, इसी तरीके से मैं दोबारा इसी प्रोसेस को अप्लाई करता हूँ सिलेक्शन के, जिससे पहले अप्लाई किया था, यानी कि कंट्रोल प्रेस करेंगे आप, ठीक है, फिर इसका शिफ्ट कंट्रोल ऑल्टर नंबर वन पे आप जाके क्लिक करेंगे तो आपके पास ये सिलेक्शन दोबारा से आ जाएगी। और उसके बाद फिर हम क्यू क्यू प्रेस करेंगे या आप ये आपका या फिर आप क्विक मास्क मोड इसको क्लिक करेंगे तो आपके पास वही सिलेक्शन आ गई है। और अब कैसे हम जो हमारे पास एरिया रह गया था उसको फिल करते हैं। तो ये मास्किंग कर रहा हूँ मैं, ये आपने मास्क किया इसको। इसके बाद वापस आप स्टैंडर्ड मोड में आ जाइएगा और लेयर अपना लेयर पैनल ऑन करें इसका। अब ये काम हमने इस लेयर पे किया था, अब ये मैं हॉरिजॉन्टल सिलेक्शन वाली लेयर को हमने सेलेक्ट किया है, यानी कि लेयर नंबर वन को, और हम इसको कॉपी और पेस्ट कर लेते हैं। तो हमारे पास एक लेयर जो है ऊपर ये आ गई है। अच्छा, अब इसमें हम एक ऑप्शन अप्लाई करते हैं क्रिएट क्लिपिंग मास्क। तो लेयर में हम गए और लेयर में जाने के बाद आप यहाँ से क्रिएट क्लिपिंग मास्क अप्लाई कर सकते हैं। ये आपने क्रिएट क्लिपिंग मास्क अप्लाई कर लिया। इसी तरह अगर मैं लेयर नंबर थ्री पे काम करूँगा तो इसे राइट क्लिक भी कर सकते हैं हम, और राइट क्लिक करने के बाद हम ये क्रिएट क्लिपिंग मास्क ये अप्लाई कर देंगे। अच्छा, अब इसमें हम इफ़ेक्ट अप्लाई करेंगे तो ये लेयर स्टाइल में जाते हैं और यहाँ से हम लेते हैं आउटर ग्लो। तो आउटर ग्लो यहाँ से आप एडजस्ट कर लीजिएगा कि आप कितनी इसकी ओपेसिटी रखनी है, या आप इसके यहाँ से इसकी ओपेसिटी को एडजस्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद हम यहाँ से नॉर्मल मोड है या मल्टीप्लाई मोड है, जो भी आप ले लें, तो मैंने इसको नॉर्मल मोड ले लिया है। और यहाँ से साइज़ इसका यानी कि शेड का साइज़ ये आप कितना बढ़ाएंगे, तो मैं यहाँ से जो है ये एट पिक्सल का ये साइज़ रख लेता हूँ और इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो मेरे पास एक लेयर पर ये इफेक्ट आ गया है। लेयर नंबर थ्री वाला इफेक्ट मुझे लेयर नंबर चार पे चाहिए, तो आप लेयर नंबर थ्री को सिलेक्ट करें, राइट क्लिक करें और आप यहाँ पे कॉपी लेयर स्टाइल कर लें। इसी तरीके से आप लेयर नंबर फोर पे जाइएगा, राइट क्लिक कीजिएगा और इसको पेस्ट लेयर स्टाइल, यानी कि अब हम आ, कोई भी ऑब्जेक्ट अप्लाई न, पेस्ट नहीं कर रहे हैं, बल्कि जो हमने लेयर नंबर तीन पे स्टाइल अप्लाई किया था उसको अप्लाई कर रहे हैं। इसलिए हम ये पेस्ट लेयर स्टाइल अप्लाई करेंगे तो जो इफेक्ट हमारा लेयर नंबर थ्री पे था वो इफेक्ट मेरा लेयर नंबर फोर पर आ गया है। अच्छा, अब इसके ऊपर अगर हम कोई टेक्सचर वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं, इस इमेज को और थोड़ा सा बेहतर बनाना चाहते हैं, तो हम ये करते हैं कि इन तमाम लेयर्स को मर्ज करेंगे। तो हमें मर्ज कर, तो उसमें यह है कि हमें तमाम लेयर्स को सिलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद मर्ज करना पड़ेगा। तो मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं शिफ्ट कंट्रोल ऑल्टर ये तीनों की प्रेस करने के बाद मैं ई प्रेस कर रहा हूँ, यानी कि shift control alter plus E. इसको आप जब क्लिक, क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नई लेयर आएगी जो इन तमाम लेयर्स को मर्ज कर कर आएगी, यानी कि जितनी भी आपने लेयर्स पे काम किया था वो तमाम लेयर्स जो है ना आपकी मर्ज हो गई हैं और आपको नज़र आ रही हैं कि ये सब अलग अलग भी हैं और ये आपके पास एक मर्ज लेयर्स आ गई है। यानी कि मैं आपको ये तमाम लेयर्स बंद करके दिखा देता हूँ कि ये देखिए मेरे पास एक मर्ज लेयर है और इसको अगर मैं बंद करूँगा तो ये इस तरह से आएगा। तो इस तरह से हमने एक मर्ज लेयर्स ले ली है। अब मेरे पास ग्रिड का काम ख़त्म हो गया है, तो मैं इस ग्रिड को हाइड कर लेता हूँ। तो ये शो में जाइए आप और ग्रिड पे जाके दोबारा चेक लगाएंगे तो ये ग्रिड मेरे पास से ख़त्म हो गई है। अच्छा, अब मैं इसके ऊपर कोई इफेक्ट अप्लाई करना चाहता हूँ तो फिर फ़िल्टर में जाएंगे हम और फ़िल्टर में जाने के बाद फ़िल्टर गैलरी में आ जाइएगा। यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं। मैं टेक्सचर ले लेता हूँ या डिस्टॉर्ट ले लेते हैं, कोई भी एक इफ़ेक्ट आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इसमें से एक ये टेक्सचर जो है वो अप्लाई कर रहा हूँ और टेक्सचर में मैं यहाँ आता हूँ और यहाँ पे मेरे पास कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे आपके पास ब्रिक्स हैं, बर्लैप्स है, कैनवस है या सैंडस्टोन है। तो मैं इसमें से सैंडस्टोन जो है वो ले लेता हूँ और ये बड़ा अच्छा सा इफेक्ट आपके पास आ जाएगा। और यहाँ से आप इसके स्केलिंग वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने स्केलिंग ली है इसकी और इसके बाद रिलीफ कितना चाहते हैं वो रिलीफ कर लीजिएगा और इसको हम ओके कर लेते हैं। तो ये हमारे पास एक बड़ा खूबसूरत सा इफ़ेक्ट बनकर आ गया है जो कि Basket Weave Style effect है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये क्लास पसंद आई होगी। तो कमेंट ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट क्लास तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।